दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते होंगे, 5 मई को सिनेमाघरों में रिलीज हुई थी The Kerala Story, जिस फिल्म को हिंदुस्तान की जनता ने बहुत ज्यादा प्यार दिया है और इस फिल्म को बहुत ज्यादा पसंद किया गया और यही वजह रही कि फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर ताबड़तोड़ Collection करके कई बड़े रिकॉर्ड अपने नाम किए। सिर्फ 28 करोड़ रुपए के बजट में ये फिल्म बनी थी, लेकिन फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर इतिहास रचा है। फिल्म को रिलीज हुई आज सिनेमाघरों में उनतालीसवां दिन चल रहा है। तो वहीं दूसरी तरफ 2 जून को सिनेमाघरों में रिलीज हुई थी सारा अली खान और Vicky Koushal की जोड़ी में बनी फिल्म Zara Hatke Zara Bachke, जिसको सिनेमाघरों में आज 11वां दिन चल रहा है। फिल्म ऑलरेडी बॉक्स ऑफिस पर हिट हो चुकी है और बॉक्स ऑफिस पर यह फिल्म कमाई के मामले में तमाम बड़े रिकॉर्ड अपने नाम कर चुकी है। तो वहीं दूसरी तरफ जैसा कि आप सभी को पता होगा, बीते शुक्रवार 9 जून को सिनेमाघरों में Sunny Deol की फिल्म Gadar Ek Prem katha, जिसको एक बार फिर से 22 सालों के बाद सिनेमाघरों में रिलीज किया गया था, फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर तूफान मचा रखा है। तो दोस्तों, बात करने वाले हैं इस वीडियो में इन तीनों फिल्मों के अभी तक के टोटल बॉक्स ऑफिस Collection के बारे में। ये फिल्में अभी तक इंडिया के अंदर टोटल कितनी कमाई कर चुकी है, फिल्मों का वर्ल्ड वाइड टोटल कितना Collection हो चुका है। तो दोस्तों बस आप इस वीडियो के साथ बने रहिएगा। लेकिन दोस्तों उससे पहले अगर आपको भी गदर 2 का बड़ी बेसब्री से इंतजार है तो इस वीडियो को दिल से लाइक करें और साथ ही साथ इस चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों सबसे पहले बात करेंगे यहाँ पे Zara Hatke Zara Bachke फिल्म की। लक्ष्मण टेकर के डायरेक्शन में ये फिल्म बनी थी, जिसमें Vicky Koushal, सारा अली खान अहम किरदारों में थे। फिल्म का बजट लगभग 50 करोड़ रुपए का था। लेकिन दोस्तों अगर मैं बात करूं फिल्म के अभी तक के टोटल बॉक्स ऑफिस Collection की, तो जिस तरह से इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर परफॉर्म किया है वो वाकई काबिल तारीफ है। फिल्म का पहले दिन का 5 करोड़ 50 लाख रुपए का इंडिया से नेट Collection था। उसके बाद फिल्म की जो टोटल कमाई थी 10 दिनों की, वो थी लगभग चौवन करोड़ रुपए, 54, क्योंकि 10वें दिन फिल्म ने 7 करोड़ रुपए का Collection किया था अपने दूसरे संडे को। तो चौवन करोड़ रुपए फिल्म ने इंडिया से कमा लिए थे। तो वहीं फिल्म का इंडिया में ग्रॉस Collection चौसठ करोड़ रुपए हो चुका था। ओवरसीज से फिल्म ने कमा लिए थे 6 करोड़ रुपए और पूरे वर्ल्ड में ये फिल्म 70 करोड़ रुपए कर चुकी थी और ऑफिशियली ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट हो चुकी थी अपने पहले 10 दिनों में ही। फिल्म का बजट सिर्फ 50 करोड़ रुपए का था। बात करूं मैं 11वें दिन यानी कि आज की, तो आज की जो ऑक्यूपेंसी है वो भी कमाल की है और फिल्म 3.5 करोड़ रुपए पूरे इंडिया से कमा रही है और फिल्म का टोटल बॉक्स ऑफिस Collection सत्तावन करोड़ पचास लाख रुपए इंडिया से नेट हो रहा है। तो वही फिल्म पूरे वर्ल्ड में लगभग 75 करोड़ रुपए की कमाई कर रही है। अब दोस्तों यहाँ पे अगर बात करें फिल्म The Kerala Story की, तो सुदीप्तो सेन के डायरेक्शन में ये फिल्म बनी थी, जिसमें अदा शर्मा, सोनिया बलानी और सिद्धि इदनानी अहम किरदारों में थे। अगर मैं बात करूं फिल्म के बजट की, तो मात्र 28 करोड़ रुपए बजट था फिल्म का, लेकिन बॉक्स ऑफिस पर इस फिल्म ने पूरी इंडिया के अंदर तहलका मचाया है। 8 करोड़ 20 लाख रुपए की इस फिल्म ने इंडिया से नेट ओपनिंग की थी। उसके बाद फिल्म ने अपने पहले 10 दिनों में 136 करोड़ 75 लाख रुपए इंडिया से नेट कमा लिए थे। तो वही फिल्म का वर्ल्ड वाइड ग्रॉस Collection एक करोड़ रुपए था। उसके बाद 20 दिनों में फिल्म ने 210 करोड़ 50 लाख रुपए इंडिया से नेट कमा लिए थे, तो वहीं फिल्म का वर्ल्ड वाइड Collection था दो सौ बासठ करोड़ रुपए। उसके बाद फिल्म की जो 30 दिनों की टोटल कमाई थी वो 235 करोड़ 90 लाख रुपए इंडिया से नेट हो चुकी थी, तो वहीं फिल्म का वर्ल्ड वाइड Collection दो सौ चौरानवे करोड़ रुपए था। उसके बाद 35वें दिन फिल्म ने कमाए थे 50 लाख रुपए, 36वें दिन फिल्म की कमाई रही थी 35 लाख रुपए, सैंतीसवें दिन फिल्म ने कमाए थे 60 लाख रुपए, अड़तीसवें दिन फिल्म की कमाई थी 80 लाख रुपए। और अगर बात करूं मैं आज उनतालीसवें दिन की, तो आज भी ये फिल्म 30 लाख रुपए कमा रही है। और फिल्म का टोटल बॉक्स ऑफिस Collection उनतालीस दिनों का, यानी कि आज तक का मैं आपको बता रहा हूं, 241 करोड़ इंडिया से नेट हो रहा है। तो वही फिल्म पूरे वर्ल्ड में लगभग दो सौ अट्ठानवे करोड़ 50 लाख रुपए कर रही है, जो कि काबिल तारीफ है। और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर हुई है। लेकिन अब दोस्तों यहां पे बात करेंगे Gadar Ek Prem katha की, जिसने साल 2001 में बहुत ज्यादा तूफान मचाया था। फिल्म के मेकर्स ने गदर 2 से पहले गदर को एक बार फिर रिलीज करने का फैसला किया था, जो फैसला बिल्कुल सही साबित हुआ। गदर 2 की हाइप तो बनी ही बनी, लेकिन साथ ही साथ Sunny Deol को भी ये पता चल गया कि उनके पूरे हिंदुस्तान के अंदर कितने चाहने वाले हैं और उनको कितना ज्यादा पसंद करते हैं, क्योंकि गदर ने जब दोबारा रिलीज हुई तो इस फिल्म ने सभी फिल्मों को पीछे छोड़ दिया। 400 से भी कम स्क्रीनों पर यह फिल्म रिलीज हुई थी और फिल्म ने पहले दिन जो कमाई की थी वो 40 लाख रुपए की की थी, दूसरे दिन फिल्म ने 50 लाख रुपए कमाए थे और तीसरे दिन ऑफिशियली फिल्म ने 55 लाख रुपए की कमाई की और पहले तीन दिनों में ही ये फिल्म 1 करोड़ 45 लाख रुपए की कमाई कर चुकी थी। पहले तीन दिनों में 1 करोड़ 45 लाख रुपए, बिल्कुल ऑफिशियली रिपोर्ट मैं आपको दे रहा हूं, इसमें कोई भी दिखावा नहीं है। और अगर बात करूं मैं आज की चौथे दिन की, तो आज भी ये फिल्म लगभग 30 से 35 लाख रुपए कमा रही है। तो फिल्म का जो टोटल Collection है वो 175 से 180 करोड़ रुपए हो रहा है, जो Sunny Deol के लिए एक अच्छी खबर है और गदर 2 के लिए एक अच्छी खबर है, क्योंकि अगर गदर फिल्म के लिए इतना क्रेज देखा गया है तो गदर 2 का टीजर बहुत ज्यादा पसंद किया जा रहा है। तो गदर 2 मुझे लगता है कि बॉक्स ऑफिस पर बहुत ज्यादा तूफान मचाने वाली है। लेकिन आपको क्या लगता है कमेंट में जरूर बताइएगा।